दोस्तों आज हम बात करेंगे स्मार्टफोन बाइंग गाईड के बारे में यानि कि 2024 के अंदर अगर आप एक смार्टफोन पर्चेस करने की सोच रहे हैं तो आपको कब पर्चेस करना चाहिए नया फ़ोन कब लेना चाहिए कब नहीं लेना चाहिए क्या क्या चीज़ें उसकंदर देखनी चाहिए सब कुछ बताऊंगा आज किस वीडियो में तो हेलो दोस्तों मेरा नाम है रोहित और स्वागत आप सभी का एक और लेटेट स्टेक वीडियो में सबसे पहली बात आपको अपने दिमाग में ये बिठानी है कि स्मार्टफोन सिर्फ एक गैजेट है ठीक है आप उसको ऐसा लेकर मत चलो कि ओक्षिएन की तरह है कि होगा नहीं तो फिर जिंदकी खराब ऐसा नहीं है सिर्फ एक गैजेट है जो आपकी हैल्प करता है आपके क सबसे पहले कब लेना चाहिए कैसे लेना चाहिए कभी भी स्मार्टफोन यह सोच के बिल्कुल मतलोंकि नए फोन नहीं फोन्स आते हैं जैसे के पीछनी आति होते हैं इतने नहीं होते और कुछ तो इम्रूमेंट कंपनी करती ही है तो आप ये देखो फीचर तो आएं तो या वह आप यूज करोगे या फिर सिर्फ मज़े के मतलब ऐसी ले रहे हो कि हाँ थोड़ा सा यह है के नई फीचर साएं भाई मज़े तार फीचर से ले लेते हैं क्या आप यूज करने वाले हो क्योंकि मेरे पास सैमसंग करके दिखाता है उसको हिंदी में टिक है क्या बोल रहा है तो यह गलक्सी यह इस तरह से काम करता है एक फीचर सरकल टु बनाएंगे उसको सरच नहीं किया हां जब शूरू में फ़ों लिया था तो एक दो बार यूज़ किये थे, यूज़ मतलब वो भी चला के देखे तो सिर्फ के फीचर कैसे हैं, कैसे काम करते हैं, बट आज तक मुझे जोरत नहीं पड़ी और नहीं मैंने यूज़ किया है, सरकल टू सर्च फीचर कभी-कभी यूज़ में आ सकता है, आपके माले जो कोई ऐसी चीज है, या कोई लेंग्वेज में कुछ लिखावाया या पिर कोई इमेज ऐसी जो आपको समझ में नहीं है, क्या इसको क्या बोलते हैं, तो शायद वहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, बट मेरे आस तक यूज़ में नहीं आई है, तो फीचर सुनने में तो अच्छे लगते हैं इस स्मार्टफोन के, लेकिन आपके काम के हैं या नहीं है, पहले ये देखो और उसके बाद में फोन पर्चेस करो, ऐसे नहीं के भई, मेरे पास फोन ये है, अच्छा चल रहाँ बट इस फोन में अच्छे फीचर आएं, अब इसको ले लेते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए, दूसरी बात, फोन अपडेट करने का, अपडेट से मेरा मतलब सोफ्टोर अपडेट से नहीं है, ये फोन मान लिजे S23 है, S24 आया या फिर S25 आया, तो नया स्मार्टफोन लेने के प Facebook, Instagram चलाते हैं, सिर्फ उससे है, अगर आप सिर्फ इतना काम करते हैं, तो आपको सिर्फ ये देखना है, फोन अपडेट करने से पहले, फिर बदलने से पहले, कि आपके फोन में सेक्योर्टी अपडेट और जो Android अपडेट से वो आ रहे हैं या नहीं आरे, अगर आपके फ पन पोन पहलगा बग्स आने स्टार्ट हो जाते हैं, फोन फो रहा हो जाता है, क्यो कि सेक्योर्टी अपडेट क्या करता हैं, हर तीन-चारव वहनने में पहल trainer हैं अपकी फोन के कंप्मपनी और को सिर्फ करते हैं उनको फिक्स करते हैं ताकि आपके फोन पर कोई अटैक हैकिंग और यह सारी चीज़े ना हो मालवेर वायर्स यह आपका फोन से दूर रहें काफी हद तक तो यह चीज़े की जाते हैं बट आप सेक्योर्टी तो आप उसे अपडेट कर सकते हैं और यहां पर मैं आपको एक पॉइंट और बताना चाहूंगा होता क्या है कभी-कभी मान लीजिए मेरे पास किसी कंपनी का फोन है जो की है 35 रूपे का ठीक है लेकिन वह फोन मैंने अपसे दो साल पहले ख़ले था अभी के टाइम पे 40 या 45 यार का एक फोन नया आ रहा है उसकंदर काफी अच्छे फीचर है कैमरा भी मेरे फोन से थोड़ा सा अपग्रेड मान लीजिए और बाकी कुछ चीज़े मेरे फोन के जैसे हैं लेकिन कैमरा बगर तो ज्यादा अपग्रेड है बस्यादा कुछ चेंजिस नहीं लेकिन लाओ चाहिए प्रोसेसर चाहिए वह चीज़ आप डिपैंड करते हैं अब अगर अपडेट ना भी करेंगे आपको कुछ नुकसान ज्यादा नहीं होगा आज ज्यादा आप ज्यादा अप ज्यादा फोटोस क्लिक नहीं करते तो अगर अपडेट भी नहीं नहीं भी तो फोन इनफ है आपके लिए लेकिन अगर आपको कुछ ऐसा काम आपको फोटोस ज्यादा क्लिक करने होते हैं आपको वीडियो शूट करने काम है और कोई नया फोन लोंच हुआ है जो आपको अच्छी कैमरा क्वालिटी दे रहा है तो डेफिनिटल आपको चेंज कर लेन लेकिन अपनी मां से बोला जो मंदिर के बाद आई फूल अगरे बेशती थी कि मुझे फोन लेना तो तो तीन इन तक खाना भी नहीं खाया आइफोन लेना खाना भी नहीं खाया फिर उसके माने एक डेट लाग रुपर उसको दिये तब जाके फिर ब्लब जैसे भी और पै है कि अगर आप आईफोन लोगों तो भी आप इतना एकदम से इतना बढ़िया करोगी कि अगर आईफोन लेने के बाद भी आपके रिल्स पे 100 व्यूज आए 10-15 लाइक आए तो ही क्या कर लोगे आप कुछ नहीं कर सकते ना और वहीं पर आप एक 10-15 लाइक का फोन ले लो लेकिन अगर आप मेरी पुरानी ओल्डेस्ट वीडियो देखो के क्वालिटी एकदम खराब आ रही है यह माइक भी नहीं स्टार्टिंग मैंने कैसे कैसे स्टार्ट किया मुझे बता है चैनल पर एक वीडियो है मैंने फूप पर बताया था उसमें वीडियो बनाता था करता हूं तो मेरी चीज़ा और अची हो जाएंगी तब आप ले सकते हैं पर स्टार्टिंग में आपको सिर्फ इस नाम पर के मुझे रील बनानी है वीडियो बनानी एक मैंगा स्मार्टफोन खरीदना है तो मेरे ख्याल से वह एक ना समझी हो सकती है और अगर हम बात करें स्मार्टफोन खरीने के लिए मैं क्या-क्या चीज़ देखनी चाहिए तो मैंने आपसे सिंपल पहले भी कई बार बोला हुआ है आपकी अपनी रिक्वार्मेंट होंगी सब की अलग होती है किसी की बैटरी और किसी की रैम किसी का प्रोसेसर सब के अलग लग नीड्स होते ह से साफचा देख सकते हैं लेकिन आपको एक बात हर बार कहा चूंँ और अब भी कहता हूं कि कोई भी स्मार्टफोन कंप्लीट नहीं होता मैं यह बात बार बार बोलूंग और बोलता हूं हमेसा आप चाहिए डेड़ लाग का आईफोन ले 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 एक लाग का ले ले सैमसं संग गलेक्सी एस 25 यह 24 अल्टरा के अंदर मिल जाए वो आइफोन के अंदर देखने के लिए मिले ही ना या फिर जो फिचर आपको आइफोन मिलता है वह आपको एंड्रोड में मिले ही ना तो इसलिहास से कोई फोन पूरा नहीं होता सब के अंदर चीज़ें अलग होती है काफी लोग मुझसे बोलते हैं मैं बताता हूं फोन का comparison करता हूं कि यह वाला ले लिजे तो बोलते हैं भाई इसमें तो यही नहीं है मेरे भाई इसमें यह नहीं ठीक है माना बात लेकिन दूसरी चीज़ तो देखो जो इसमें एविलेबल है जो दूसरे से बैटर है इसम लोग चुए इस महीने अगर अच्छा फोन लोग चुए तो आप उससे देखिए उससे पिछले महीने में जो लोग उसे देखिए मतलब यह कि आप को सिस्कीजिए ज्यादा पूराना ना खरीदें अगर नहीं है तो आप 2-4-6 महीने पुराना खरीद सकते हैं क्योंकि वह जाता पुरा नहीं होगा नहीं वैसे अगर वह खरीदें अच्छे स्पैक्स मिल रहें तो अच्छी बात ओन खरीदें समय एक बात का जरूर याद रखें अगर आपको लंबा फोन चलाना है मतलब कि बहुत से लोग बोलता है कि एक बार ऐसा फोन बता तो 3-4 साल तक हम चल बोला जैसे की security updates अगर नहीं मिलते तो फिर bugs वगरे की issue चालू जाते हैं फोन स्लो होना वह सारी दिक्कते आ जाती है न तो इस वाई से आपको कोशिस यह करने लंबा फोन चलाना तो Android and security updates पहले आप देख लें और एक चीज़ आपको और बताना चाहूंगा जो आतकल company और तो पहले आपको चेक कर लेना पता चले आपने सोचा बहुत अच्छा है आपने फोन खोला अड़ेप्टर लेना पटाथा दो जारगतों 27,000 पड़े आपको ना वो सकता आपको बजट से बाहर हो जाए फिर वह चीज तो यह चीज भी देखने वाली होती है तो चीज़े क कंबे चलाने हैं अगर फोन तो क्या देखना चाहिए तो मैं आपको सब चीजे बता दिये आई होप आप लोग समझ गयोंगे आप लोग कोई कोशन है या क्वेरी है तो आप मुझे कमेंड करके पूछ सकते हैं कमेंड बोक्स में आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही वीड सब्सक्राइब आप टेकर लिए जया हिंदे बंदे मात